अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. एक न्यू रेसिपी के साथ मैं आप सबको welcome कहती हूँ। आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी sooji और बेसन से बनने वाला इंतहाई मज़ेदार और danedar halwa। आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही परफेक्ट मेजरमेंट के साथ ये रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। वीडियो को बिल्कुल स्किप नहीं कीजिएगा। चैनल पर न्यू है तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। इंतहाई मज़ेदार halwa है ये, तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। एक पैन ले लेंगे और इसमें ऐड कर देंगे sooji. 1 कप मैंने sooji ली है, आपने कप एक ही रखना है, उसी से सारे इंग्रेडिएंट्स की मेजरमेंट करेंगे। तो sooji को सबसे पहले खाली ही हमने हल्का सा भूनना है। देख सकते हैं आपके मैंने कोई भी ऑयल वगैरह ऐड नहीं किया। इस तरह से बनाएंगे तो यकीन माने हलवे की खुशबू पूरे मोहल्ले में फैल जाएगी। बहुत ही मज़ेदार halwa बनता है। तो 2 से 3 मिनट के लिए इसकी बहुत अच्छे से हमने भुनाई करनी है। जो फ्लेम है आपने मीडियम टू लो रखनी है, हाई फ्लेम पर इसको हमने कुक नहीं करना। जैसे ही इसमें से एक खुशबू सी आने लग जाती है, sooji की एक मखसूस सी खुशबू होती है, जब वो आने लग जाएगी तब हम इसको साइड पर कर लेंगे और आगे हमने इसकी बहुत बेहतरीन सी कुकिंग करनी है। तो आप देख सकते हैं मुसलसल मैं चम्मच हिला रही हूँ, किसी भी टाइम पर आपने स्पून को नहीं छोड़ना। इस तरह से इसको मिक्स करते जाएंगे। इस टाइम पर हम इसमें बेसन ऐड कर देंगे। 1 टेबल स्पून भरकर बेसन ऐड कर लीजिएगा, छान कर ऐड करेंगे। अगर आपके पास sooji मोटी है तो आप उसको फिर मिक्सी जार में डालकर थोड़ा बारीक कर लीजिएगा। बारीक sooji का जो halwa होता है खाने में बहुत मज़ेदार लगता है। और दोनों चीज़ों को इस टाइम पर बहुत अच्छे से हमने भून लेना है। एक एक स्टेप आपके साथ इसलिए शेयर किया जाता है कि जो न्यू बिगनर्स हैं और फर्स्ट टाइम ये रेसिपी बनाने लगे हैं उन्हें कोई भी मुश्किल पेश ना आए। तो आप देख सकते हैं कि दोनों चीज़ों को मैं बहुत अच्छे से भून रही हूँ और इस टाइम पर भी आपने फ्लेम किसी सूरत हाई नहीं करनी। दोनों चीज़ें बहुत अच्छे से भून चुकी हैं। इसके बाद हम इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो यहाँ पर 1 कप sooji में मैंने 1 चम्मच भरकर ऐड किया है बेसन। अगर आप 2 कप sooji लेंगे तो आपने 2 टेबलस्पून इसमें बेसन ऐड करना है। एक पैन ले लेंगे और जिस कप से हमने मेजरमेंट की थी sooji की, उसी कप से, उसी प्याली से हमने पानी मेजर कर लेना है। तो 3 प्याली के बराबर इसमें मैंने पानी ऐड कर दिया है और ये वाली प्याली मैंने यूज़ की थी। जैसे ही ये थोड़ा सा पानी गर्म हुआ है इसमें चीनी ऐड कर देंगे। यहाँ पर चीनी मैंने 1 प्याली भरकर ऐड कर दी थी, प्याली मैंने सेम ही रखी थी। 1 कप चीनी, 1 कप sooji और इसके साथ 3 कप मैंने इसमें पानी के ऐड कर दिए हैं और प्याली सेम ही रखिएगा। यहाँ पर मैंने 2 से 3 अदद सब्ज़ इलायची ऐड कर दी है ताकि जो शीरा है उसमें भी खुशबू आए। तो जैसे ही चीनी मेल्ट होगी तो बस फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसको एक तार का नहीं बनाएंगे। चीनी अच्छी तरह से घुल जानी चाहिए पानी में। यहाँ पर दोबारा से पैन रख लेंगे, इसमें ऐड कर देंगे 1 टेबलस्पून के बराबर घी।
अब हमें चाहिए होंगे नट्स। जैसे ही ये घी मेल्ट होगा तो थोड़े से हम इसमें नट्स ऐड कर देंगे। तो नट्स ऑप्शनल हैं, जो भी आप ऐड करना चाहें कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने किशमिश ले ली थी, बादाम कट कर लिए थे और साथ इसमें सूखा नारियल ऐड कर दिया है। हल्की सी बिल्कुल लो फ्लेम पर इसकी भुनाई कर लेंगे। इस तरह से अगर हल्का सा फ्राई करके नट्स को ऐड किया जाए हलवे में तो ये बहुत ही खाने में टेस्टी लगते हैं और हलवे का जो फ्लेवर है वो भी काफ़ी इन्हेंस हो जाता है। तो तकरीबन 1 से 1.5 मिनट के लिए हल्का सा इसको फ्राई कर लेंगे। फ्लेम को हाई नहीं कीजिएगा क्योंकि किशमिश ऐड की हुई है तो वो एकदम से फूल जाती है। तो मैंने तकरीबन 1 से 1.5 मिनट ही इसको बहुत अच्छे से कुक कर लिया है और इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे। उसके बाद इसी पैन में हम दोबारा घी ऐड करके हलवे की तैयारी करेंगे। बादाम के अलावा अगर आप इसमें पिस्ता या फिर काजू ऐड करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। सारे ही जितने भी आपने नट्स यूज़ करने हैं उनको हल्का हल्का रोस्ट करके फिर ऐड कीजिएगा। तो इनको निकाल लेते हैं और निकालने के बाद हम उसी पैन में ऐड कर देंगे घी। अब घी की क्या रेशो ली है कि घी मैंने 1 कप नहीं लिया, 1 कप से थोड़ा कम ऐड किया है। आप समझ लीजिए कि 1/4 प्याली मैंने इसमें घी ऐड कर दिया है। और जब भी आपने halwa बनाना है घी में ही बनाना है, उससे बहुत ही दानेदार halwa बनता है। तो जो sooji और बेसन रोस्ट करके रखा था हमने वो अब इसमें डाल दिया है। घी अच्छे से गर्म होना चाहिए, फिर आपने sooji को ऐड करना है। अब इसकी बहुत अच्छे से हमने भुनाई कर लेनी है। 2 टाइम इसकी भुनाई होगी तो halwa यकीनन बेहतरीन बनेगा, बहुत ही खुशबूदार बनेगा। तो sooji की भुनाई का भी एक तरीका होता है कि जब हम इसको घी में ऐड करते हैं तो एकदम से ये सारा घी पी लेती है और ये थोड़ी सी हार्ड होना स्टार्ट हो जाएगी। जैसे ही हम इसको भुनाई करते जाएंगे इसकी हल्की हल्की भुनाई होगी और बिल्कुल लो फ्लेम पर इसकी भुनाई करेंगे तो फिर ये ढीली पड़ना स्टार्ट हो जाएगी और ऑयल जो है वो रिलीज़ कर देगी। तो sooji ने बहुत अच्छे से घी छोड़ दिया है। अब इसमें ऐड कर देंगे सब्ज़ इलायचियाँ। इसको आगे से खोल कर फिर ऐड कीजिएगा ताकि खुशबू बहुत अच्छे से निकल कर आए। तकरीबन 5 से 7 दाने इसमें ऐड कर देंगे। अच्छे से एक दफ़ा से मिक्स कर लेंगे ताकि इलायची की भी बहुत अच्छी सी खुशबू निकल कर आए। sooji का halwa बनाते हुए जितना अच्छा आप इसकी भुनाई कर लेंगे, जितना अच्छा sooji का कलर आएगा, उतना ही देखने में अच्छा लगता है halwa और खाने में भी बेहतरीन लगता है। एक sooji में कच्चापन होता है वो नहीं आएगा। इस टाइम पर मैंने जो शीरा बना कर रखा था वो इसमें मैंने ऐड कर दिया है। सारा ही शीरा ऐड कर देंगे। 3 कप मैंने इसका शीरा बनाया था, वो ऐड करने के बाद ही हल्का सा मिक्स कर लेंगे। आपने जब इसमें शीरा ऐड करना है तो थोड़ा थोड़ा करके नहीं ऐड करना, एकदम से सारा ही शीरा ऐड कर दीजिएगा क्योंकि sooji जो है वो गर्म होती है, फ़ौरन से ये शीरा सोक कर लेती है। अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इस टाइम पर आपने फ्लेम को मीडियम टू लो ही रखना है और जैसे जैसे इसको कुक करते जाएंगे ये बिल्कुल ड्राई होना स्टार्ट हो जाएगी। और बिल्कुल ड्राई नहीं करेंगे इसको, जिस तरह से बिल्कुल पानी खुश्क कर लिया जाता है, हल्की सी ये रसीली ही होगी तो इसमें हमने सारे नट्स जो फ्राई करके रखे थे वो ऐड कर देने हैं। तो इस टाइम पर नट्स को आपने बीच में मिक्स नहीं करना, बस ऊपर से इस तरह से आपने डाल देने हैं नट्स और इसको कवर करके रख देंगे तकरीबन 5 से 7 मिनट के लिए। बिल्कुल लो फ्लेम पर रखिएगा ताकि बहुत अच्छे से इसको दम आ जाए। तकरीबन मैंने इसको 5 से 7 मिनट के लिए ही रखा था। अच्छी तरह से देखिए पानी ड्राई हो चुका है और सूजी भी बहुत अच्छे से फूल चुकी है। दानेदार सूजी बनी है ये, आप देख सकते हैं। घी, पानी, हर चीज़ की क्वांटिटी बिल्कुल परफेक्ट रही है। आप भी इंशाल्लाह ये रेसिपी ट्राई करेंगे तो आपसे भी बहुत बेहतरीन halwa बनेगा। अक्सर औक़ात इस तरह से होता है चीनी कम रह जाती है या फिर पानी ज़्यादा हो जाता है, तो ये इशू बिल्कुल भी नहीं रहेगा। पूरी रेसिपी को फॉलो कीजिएगा। तो सूजी का और बेसन का ये halwa इंतहाई मज़ेदार बनता है, आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और इसमें बेसन की जो क्वांटिटी है उसको कम ही रखा जाता है। अगर आप बेसन की क्वांटिटी को ज़्यादा कर देंगे तो फिर इसका जो फ्लेवर है वो ज़्यादा अच्छा नहीं बनेगा। बस आपने रेशो को फुल फॉलो करना है। तो आप देख सकते हैं कितना मज़ेदार सा दानेदार सा halwa बना है। जैसे ही ये ठंडा होता जाएगा और निखर जाएगा और यकीन मानिए इस हलवे का टेस्ट आम हलवे से बहुत ही डिफरेंट है। एक दफ़ा ज़रूर ये रेसिपी ट्राई कीजिएगा। रेसिपी अच्छी लगी हो तो काइंडली मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। इसी तरह से बहुत सी रेसिपीज़ मैंने अपने चैनल पर शेयर की हैं। halwa पूरी की रेसिपी भी मौजूद है, तो आप मेरे चैनल का विज़िट कर सकते हैं। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।